बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बने चिकन चीज़ कटलेट्स। तो चिकन चीज़ कटलेट्स की रेसिपी आप लोगों से शेयर करेंगे। रेसिपी आप लोगों ने पूरी फॉलो करनी है ताकि कोई भी स्टेप आप लोगों से मिस ना हो। जब आप घर पे कटलेट्स ट्राई करें तो आपके कटलेट्स भी बहुत मज़ेदार से बनकर तैयार हो जाएँ। तो चलिए सबसे पहले बॉयल आलू लिए हैं मैंने हाफ़ के जी। अब इनको अच्छी तरह मैश कर लेंगे मैशर की मदद से। ये देखें माशाल्लाह कितने अच्छे से हमारे आलू मैश हो रहे हैं। आप लोगों ने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरे न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब इसमें मैं शामिल करूंगी चिकन है मेरे पास 400 ग्राम, जिसको एक टीस्पून अदरक लहसुन का डाल के मैंने बॉईल कर लिया था। फिर उसके बाद इसके रेशे कर लिए, ये चलेगी इसमें। अब इसके साथ मैं शामिल करूँगी एक कप बारीक कटी प्याज, देखिए ये चलेगी सारी। इसी के साथ मैं शामिल कर दूँगी आधा कप बारीक कटी शिमला मिर्च, ये चली गई। अब इसी के साथ मैं शामिल कर दूंगी आधा कप ही बारीक कटा हरा धनिया, ये देखिए ये सारा चला गया है। अब इसमें मैं शामिल करूंगी एक कप मोज़रेला चीज़, ये चलेगी सारी इसमें। अब इसमें कुछ मसाले शामिल करेंगे। नमक है मेरे पास डेढ़ टीस्पून, ये चला गया। एक वन टेबल स्पून इसमें मैंने कुटी लाल मिर्च शामिल की है। आधा चाय का चम्मच हल्दी शामिल की है इसमें। डेढ़ टीस्पून लाल पीसी लाल मिर्च शामिल की है इसमें। डेढ़ टीस्पून ही मैंने चिकन पाउडर शामिल किया है इसमें। अब इसमें शामिल करेंगे भुना कुटा ज़ीरा और भुना कुटा धनिया, ये है मेरे पास वन टेबल स्पून भर के, और एक चाय का चम्मच है मेरे पास पिसी काली मिर्च, ये शामिल किए। इसी के साथ में शामिल कर दिए एक टेबल स्पून मैंने गरम मसाला, और हाथ की मदद से इसको अच्छी तरह एक दफ़ा मिक्स करेंगे। ये माशाल्लाह बहुत मज़े के बनते हैं, आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है। इसे बना के इसे पंद्रह दिन के लिए फ्रीज़ भी कर सकते हैं। अब हाथ पे लगाया मैंने ऑयल और थोड़ा थोड़ा सा मसाला उठा के, और शेप आप अपनी पसंद से दे सकते हैं। मैंने कबाब की शेप दी है, इसी तरह सारे के सारे कबाब तैयार कर लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह से थोड़े से मसाले में आलू में कितने सारे हमारे कबाब तैयार हो गए हैं। अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। पैन में डालूंगी सबसे पहले मैं आधा कप ऑयल। अंडे को फेंट के रख लिया है। अब कबाबों को इसमें डिप करके एक एक करके मैं डालती जाऊंगी, और इनको कलर तो हमने देना नहीं है, अंदर सारी चीज़ इसकी पकी हुई हैं। और तीन से चार मिनट हाई फ्लेम पे इसे फ्राई कर लेंगे ताकि अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ जाए इनमें। तो ये देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे से हमारे कबाब फ्राई हो रहे हैं। अब साइड चेंज कर देंगे इनकी सारों की। रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई किया करें। रेसिपी पसंद आए दोस्तों में, फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। ये देखिए माशाल्लाह अच्छा सा इनको गोल्डन कलर आ गया है। अब मैं सारे निकाल लेती हूँ। अब बाकी के भी इसी तरह अंडे में डिप करके फ्राई कर लेंगे सारे। इसी तरह मैं कबाब फ्राई कर लूँगी।
ये देखिए माशाल्लाह से सारे के सारे कबाब हमारे फ्राई हो गए हैं। तो आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना इन्हें। इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।